नमस्कार, आप देख रहे हैं मरुधर बुलेटिन और मैं हूं आपके साथ छवि फागना। चलिए शुरुआत करते हैं इस वक्त के बुलेटिन से। राजधानी जयपुर के बजाज नगर थाना इलाके में होली की रात अज्ञात बदमाशों ने घर में घुसकर पेट्रोल से आग लगाने के मामले में मालवीय नगर विधायक Kali Charan Saraf आज पीड़ित बरकत नगर निवासी राजकुमार सक्सेना के घर पहुंचे और मामले की जानकारी ली। Kali Charan Saraf ने पुलिस के अधिकारियों से फोन पर बात की और अब तक आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं होने पर नाराजगी भी जताई। इधर Kali Charan Saraf इस मामले में अब तक पुलिस की सुस्त कार्रवाई को देखते हुए दो अप्रैल को बजाज नगर थाने का अपने समर्थकों के साथ घेराव करेंगे, जिसमें पुलिस के पास आरोपियों की Video Clip होने के बावजूद अब तक पुलिस कोई कार्यवाही नहीं कर पाई है। आपको बता दें कि होली की रात बरकत नगर निवासी गली नंबर चौदह में देर रात दो बदमाश घर में खड़ी कार को पेट्रोल छिड़ककर आग लगाकर भाग गए थे। पुलिस के पास वीडियो होने के बावजूद अब तक आरोपियों का पता नहीं लगा पाई है। वहीं बुजुर्ग पीड़ित राजकुमार सक्सेना का कहना है कि पिछले कई दिनों से भूमाफिया मुकेश चौधरी और उसके साथी उन्हें जान से मारने की धमकी दे रहे थे। इस मामले में पीड़ित पक्ष की तरफ से बजाज नगर थाने में मुकदमा दर्ज करवा दिया गया है।